नमस्कार, स्वागत है आपका Newsworldindia में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे यूपी की खबरों पर। ललितपुर के बानपुर थाना क्षेत्र के वीरगांव में एक किसान को चारपाई से बंधक बनाकर बदमाशों ने लूटपाट की। बदमाशों ने लूटपाट में ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ 30 क्विंटल गेहूं भी लूटा। आधा दर्जन बदमाशों ने मिलकर इस घटना को अंजाम दिया। वहीं पीड़ित किसान की शिकायत पर Police ने केस दर्ज कर लिया है। Auraiya के डीएम सुनील कुमार ने पंचायत चुनाव और होली को लेकर दिशा निर्देश जारी किए हैं। डीएम ने लोगों से अपील की है कि वो गाइडलाइंस का पालन करें और शांति व्यवस्था को बनाए रखने में प्रशासन की मदद करें। वहीं बढ़ते कोरोना के संक्रमण को देखते हुए जारी गाइडलाइंस में दुकानों के बाहर गोले बनाकर सामाजिक दूरी का पालन करने की भी अपील की गई है। बरेली में 300 बेड के कोविड अस्पताल में नौकरी के नाम पर 44 लोगों से ठगी का मामला सामने आया है। इस मामले में तीन आरोपियों को कोतवाली Police ने गिरफ्तार कर लिया है। वहीं प्रशासनिक अधिकारी कुलदीप शर्मा जिला अस्पताल में वार्ड बॉय के पद पर तैनात हैं। कानपुर के वनपुरवा में अज्ञात महिला का शव मिला है। महिला के सर पर ईंट से कुचलने के निशान दिखाई दिए। महिला की हत्या की आशंका जताई जा रही है। वहीं मौके पर पहुंची Police और फॉरेंसिक टीम घटना की जांच में जुट गई है। रंगभरनी एकादशी के पर्व पर कान्हा की नगरी मथुरा में होली पर्व की धूम मची हुई है, जिसमें ब्रज मंडल के प्रमुख श्री द्वारिकाधीश मंदिर में होली का जश्न जोरों पर है। होली के माध्यम से आराध्य ठाकुर जी अपने भक्तों के साथ टेसू केसर के रंगों से होली खेलते हैं। ललितपुर जनपद के कस्बा जखोरा में एक ओमनी कार में आग लग गई, जिसके चलते हड़कंप मच गया। गनीमत रही कि कार में बैठे लोगों के साथ कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। जानकारी के अनुसार मध्य प्रदेश के सागर का रहने वाला युवक अपने रिश्तेदार के घर गया हुआ था। वापस घर जाते समय कार में आग लग गई। हापुड़ में फ्रीगंज रोड स्थित कुष्ठ आश्रम में नगरपालिका परिषद के अधिकारियों द्वारा लेंटर डालने की प्रक्रिया उस समय बाधित हो गई जब रेलवे के अधिकारियों ने निर्माण कार्य रुकवा दिया। वहीं कुष्ठ आश्रम में कई सालों से रह रहे लोगों ने जमकर हंगामा किया। निर्माणाधीन जमीन पर महिला बैठ गई और अधिकारियों का जमकर विरोध किया। कोरोना के समय में बने 300 बेड के कोविड अस्पताल में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत संविदा पद पर रखे कर्मचारियों को बगैर नोटिस दिए सेवाएं समाप्त करने के लिए कह दिया गया है, जिससे सभी कर्मचारी कलेक्ट्रेट ऑफिस पहुंचे, जहां उनकी मुलाकात सिटी मजिस्ट्रेट मदन कुमार से हुई। कर्मचारियों ने कोरोना की बढ़ती दूसरी लहर के बारे में अवगत कराया और दोबारा ड्यूटी पर रखने की मांग की, जिसके बाद सभी कर्मचारी महापौर उमेश गौतम के पास पहुंचे और उनसे मिलने को लेकर जिद पर अड़े, अड़े रहे। Pilibhit में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय का जिलाधिकारी पुलकित खरे ने औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान सहायक वित्त लेखाधारी नदारद मिले। साथ ही कार्यालय परिसर में अव्यवस्था मिलने पर डीएम भड़के। वहीं डीएम ने जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय का निरीक्षण भी किया।
Sultanpur में बाबू द्वारा घूसखोरी का Video viral हुआ है। मामला मत्स्य विभाग के बाबू से जुड़ा हुआ है। मत्स्य विभाग के बाबू बीएन तिवारी पर काम के बदले घूस लेने का आरोप लगा है। फिलहाल पीड़ित पक्ष ने इसकी शिकायत डीएम से की है। डीएम ने पूरे मामले की गंभीरता को देखते हुए जांच सीडीओ को सौंप दी है। यूपी के Pilibhit जनपद में टाइगर रिजर्व के जंगलों में बाघिन का शव मिलने के 10 दिन के बाद अब विभाग की टीम को बाघिन के चार बच्चे मिले हैं। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे वन विभाग के अधिकारियों ने टीम गठित कर बाघिन के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बिजनौर में कार सवार Police ने छह संदिग्ध लोगों को गिरफ्तार किया है। Police ने सभी के पास से अवैध तमंचा भी बरामद किया। बता दें बता दें ये बदमाश किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने की फिराक में थे। कोतवाली शहर के जजी रोड का ये पूरा मामला है। बाराबंकी में दो दिन पहले शारदा सहायक नहर के पुल से अनियंत्रित होकर बाइक समेत नहर में गिरे व्यक्ति का शव पीएससी की फील्ड टीम ने बरामद कर लिया है। व्यक्ति का शव मिलने के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं Police ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भी भेज दिया। महाराजगंज में अवैध शराब के खिलाफ फरेंदा Police ने बड़ी कार्रवाई की है। अवैध शराब बनाते हुए Police ने मौके से दो महिलाओं को गिरफ्तार किया है। साथ ही Police ने मौके से 20 लीटर अवैध कच्ची शराब, 40 क्विंटल लहन बरामद कर नष्ट भी कर दिया। Police ने गिरफ्तार अभियुक्तों के खिलाफ आबकारी अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज कर जेल भेज दिया है। कानपुर देहात में भीषण सड़क हादसा हो गया, जिसमें दो की मौत हो गई और पांच लोग घायल हो गए। बता दें, तेज रफ्तार बस और ऑटो की आमने सामने जोरदार भिड़ंत हो गई। हादसे की सूचना पर पहुंची Police मौके पर पहुंची और सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। यूपी की खबरों में बस इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Newsworldindia.